प्यारे विद्यार्थियों, आपका स्वागत है आपके अपने channel online study by Vineet Kumar में। तो प्यारे विद्यार्थियों, आज हम करेंगे मुगल काल, वो भी शॉर्टकट tricks के साथ में, एक ऐसी tricks जिनकी सहायता से आप मुगल काल को हूबहू याद कर पाएंगे। आप सभी जानते हैं कि मुगल काल से संबंधित प्रश्न प्रत्येक परीक्षा पत्र में पूछे जाते हैं, प्रत्येक कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आज कुछ ऐसा करेंगे कि आप कभी इसको भूल ना पाएं, शॉर्टकट tricks के माध्यम से आप अपनी याददाश्त को सथाई कर सकें। तो जी हाँ, शुरू करने जा रहे हैं मुगल काल। और जो नए परीक्षार्थी हमारे साथ जुड़ रहे हैं उनसे मेरा अनुरोध रहेगा कि कृपया चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि आगे भी प्रत्येक history, political science, science, economics और ज्योग्राफी की शॉर्टकट tricks आपको चैनल के माध्यम से करवाई जाएंगी। तो लीजिए शुरू करते हैं हम मुगल काल। मुगल काल की बात करें तो ये शॉर्टकट tricks हैं भाजी सब्जी फॉर मसाब। इस शॉर्टकट tricks के अंदर पूरा का पूरा मुगल सल्तनत छिपी हुई है। जैसे अगर मैं आपको इसको एक्सप्लेन करके बताऊं, B means Babar, H means Humayun, A means Akbar, पूरी डिटेल आपको वीडियो के अंत में पीडीएफ के माध्यम से दे दी जाएगी। आप इस वीडियो को पूरा देखिए, लास्ट में आपको इस शॉर्टकट tricks की पूरी एक्सप्लेनेशन, पूरी एब्रीवेशन आपको दी जाएगी। लीजिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बी मीन्स Babar. Babar का कार्यकाल अगर हम बात करें तो भारत के अंदर Babar ने 1526 में 26 में पानीपत के युद्ध से शुरुआत की। तो अगर हम इसको शॉर्टकट ट्रिक से करना चाहें, पानी पिया, खाना खाया, चाय पी और घर गया। पानी पिया, खाना खाया, चाय पी और घर गया। पानी पिया मीन्स पानीपत का युद्ध 1526 में Babar ने इब्राहिम लोदी के साथ में लड़ा। इसको आप tricks के माध्यम से बड़ी आसानी से याद कर सकते हैं। खाना खाया मीन्स खानवा का युद्ध, चाय पी मीन्स चंदेरी का युद्ध और घर गया मीन्स घाघरा का युद्ध। 26, 27, 28, 29 वैसे भी क्रम में है तो याद करने में बिल्कुल भी कठिनाई नहीं होगी। पानी पिया, खाना खाया, चाय पी और घर गया। उसके बाद हम बात करते हैं हुमायुँ 1530 से 1556 तक। हुमायुँ के बारे में आपको पता होगा, हुमायुँ का जो कार्यकाल है वो दो भागों में बटा हुआ है। पंद्रह में चौसा का युद्ध, इसको शॉर्टकट ट्रिक से अगर आप करना चाहते हैं तो चौबीस, चौबीस, चौबीस मीन चौ मीन चौसा का युद्ध पंद्रह ईस्वी में, बीस मीन बिलग्राम का युद्ध 1540 ईस्वी में, और दोनों ही युद्ध हुमायुँ और शेर खां के बीच में लड़े गए। प्यारे विद्यार्थियों, आपको बता दूं दोनों ही लड़ाई में शेर खां की पराजय, सॉरी हुमायुँ की पराजय हुई और पराजय के पश्चात हुमायुँ भारत को छोड़ करके भारत से अफगानिस्तान में चला गया था और उसके पश्चात 1555 ईस्वी में वो भारत लौटा और सरहिंद के युद्ध को जीतकर पुनः मुगल सल्तनत की गद्दी के ऊपर बैठा। लेकिन दुर्भाग्यवश 1 जनवरी 1556 को दिल्ली के दीनपना भवन में स्थित पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरकर हुमायुँ की मृत्यु हो गई थी और उसके पश्चात जो शासक बना वो था Akbar. Akbar की हम बात करें तो 1556 से 1605 ईस्वी तक Akbar का कार्यकाल रहा और बहुत बड़ा कार्यकाल Akbar का रहा। अगर कोई पूछता है मुगल सल्तनत में सबसे लंबा कार्यकाल किसका है तो वो Akbar का ही है।
Akbar की अगर हम प्रमुख लड़ाइयों की बात करें तो पानीपत का दूसरा युद्ध Akbar और हेमू के बीच में पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में लड़ा गया और हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में Akbar और महाराणा प्रताप के बीच में लड़ा गया। Akbar की अगर हम बात करें तो Akbar एक ऐसा शासक था जिसने मनसबदारी प्रथा की शुरुआत की, जिसने जजिया कर को समाप्त कर दिया था। तो Akbar की जो गिनती है वो एक अच्छे शासकों में मानी गई है। एक धर्मनिरपेक्ष शासकों के रूप में Akbar ने अपना नाम बनाया था। अब बात आती है Akbar के नौ रतन। एक बहुत ही अच्छी शॉर्टकट ट्रिक आपके लिए है, bat bat M M H, bat bat M M H. B means Birbal, A means Abul Fazal, T means Tansen, उसके बाद फिर bat Bhagwan Das, A means Abdul Rahim Khan Khana, T means Todarmal, और उसके बाद M M H, M means Mulla Do Pyaza, M means Man Singh, H मतलब हकीम हुकाम। तो प्यारे विद्यार्थियों, बिल्कुल ही सिंपल और शॉर्टकट आसान trick, bat bat M M H, bat bat M M H, भूलना नहीं इसको। उसके बाद हम बात करते हैं जहांगीर की। जहांगीर के शासनकाल की बात करें तो सोलह सौ पाँच से सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी तक जहांगीर का शासनकाल रहा है। और जहांगीर के शासनकाल को चित्रकला का स्वर्ण युग कहा जाता है, क्योंकि चित्रकला जहांगीर के शासनकाल में अपने चरमोत्कर्ष पर पहुंच चुकी थी, उच्च शिखर पर पहुंच चुकी थी। अगर हम प्रमुख चित्रकारों की बात करें तो उस्ताद मंसूर खान को कौन नहीं जानता, बिशन दास, दोनों ही चित्रकार बहुत मशहूर चित्रकार रहे हैं। उस्ताद मंसूर खान जो कि पक्षियों के चित्र बनाने में बहुत माहिर थे, हूबहू पक्षियों के चित्र वो बना दिया करते थे। और बिशन दास ने नूर जहां का पोर्ट्रेट बनाया था, तो बिशन दास बहुत मशहूर चित्रकार माना गया है। और जहांगीर वह शासक था मुगल सल्तनत का जिसने पहली बार रक्षाबंधन का त्योहार मनाया था। ये भी अगर आपको याद करना हो तो रक्षाबंधन का त्योहार मनाने वाला मुगल शासक कौन था, तो वो था जहांगीर। उसके बाद हम बात करते हैं शाहजहां की। जिस प्रकार से जहांगीर को चित्रकला का, जहांगीर के काल को चित्रकला का स्वर्ण युग कहा जाता है, ठीक उसी प्रकार से स्थापत्य कला की बात करें, निर्माण कला की बात करें तो निर्माण कला का स्वर्ण युग शाहजहां का युग कहलाता है। शाहजहां के अगर हम निर्माणों की बात करें, अगर हम उसको शॉर्टकट ट्रिक से करना चाहें तो बेहद आसान है। लीजिए आपके सामने है मत जा रेशमा दीवानी, मैं मीन्स मयूर सिंहासन, तय मीन्स ताजमहल, जा मीन्स जामा मस्जिद, रे मतलब रेशमा बाग, शय मतलब शाहजहां बाग, मा मतलब मोती मस्जिद और दीवानी मीन्स दीवाने खास। तो बहुत ही आसान और सरल शॉर्टकट ट्रिक मत जा रेशमा दीवानी, इसकी सहायता से आप इसको बड़ी आसानी से याद कर सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं औरंगजेब की। औरंगजेब का जो शासनकाल था वो था सोलह सौ अट्ठावन से सत्रह सौ सात ईस्वी तक, और औरंगजेब को क्रूर शासक माना गया है, इसलिए इसको जिंदा पीर भी कहा जाता था। औरंगजेब के समय में मनोरंजन, संगीत, कला, चित्रकला पर पूर्णतया प्रतिबंध लगा हुआ था। और औरंगजेब ऐसा शासक था जो भारत को दार उल हर्ब यानी काफिरों का देश के स्थान पर दार उल इस्लाम मुसलमानों का देश बनाना चाहता था। तो औरंगजेब के बाद अगर हम बात करें तो जो शासक थे बहादुर शाह प्रथम और बाकी सभी कमजोर शासक थे। पूरी पीडीएफ जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, भाजी सब्जी फॉर मसाब, लीजिए इसको याद कर लेते हैं। बी मीन्स Babar 1526 से 30, एच मीन्स हुमायुँ 1530 से 56, ए मीन्स Akbar 1556 से 1605, जी मीन्स जहांगीर 1605 से 1627, एस मीन्स शाहजहां 1627 से सोलह सौ सत्तावन, ए मीन्स औरंगजेब सोलह सौ अट्ठावन से 1707, बी मीन्स बहादुर शाह प्रथम 1707 से 1712। कई विद्यार्थी इसी में कंफ्यूज रहते हैं कि मुगल सल्तनत का अंतिम शासक कौन था, तो वो कहते हैं बहादुर शाह प्रथम। जी नहीं, मुगल सल्तनत का अंतिम शासक बहादुर शाह जफर, बहादुर शाह जफर। आप बहादुर शाह द्वितीय भी आप उसको कह सकते हैं। आपको मैं आपको लास्ट में बताने जा रहा हूं। तो आपका यहां पर भाजी मीन्स Babar, हुमायूँ, Akbar, जहांगीर, सब्जी मीन्स शाहजहां, औरंगजेब, बहादुर शाह और बहादुर शाह के बाद जहांदार शाह 1712 से 1713 ईस्वी तक। फोर, फोर मीन्स फर्रुख सियर 1713 से 1719 ईस्वी तक। उसके बाद क्या, मसाब, मसाब मीन्स मोहम्मद शाह 1719 से 1748 ईस्वी तक, अहमद शाह 1748 से सत्रह सौ चौवन ईस्वी तक, आलमगीर सत्रह सौ चौवन से सत्रह सौ उनसठ ईस्वी तक, शाहजहां द्वितीय सत्रह सौ उनसठ से 1806 ईस्वी तक, Akbar द्वितीय 1806 से अठारह सौ सैंतीस ईस्वी तक और बहादुर शाह जफर अंतिम शासक। आपको बता दूं ये वो शासक था जिसने अठारह सौ सत्तावन की पहले स्वतंत्रता संग्राम में अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया था, यानी भारतीयों का साथ दिया था। तो अठारह सौ सैंतीस से अठारह सौ सत्तावन तक इन सभी शासकों में लास्ट के शासकों की बात करें तो मोहम्मद शाह का नाम आप थोड़ा याद कर लेना, क्योंकि ये वो शासक था जिसके कार्यकाल में कोहिनूर हीरा भारत से लूटकर ईरान ले गया था नादिर शाह। इसको आप याद कर सकते हैं। तो प्यारे विद्यार्थियों, ये थी पूरी पूरी मुगल सल्तनत। अगर आपको अच्छा लगा तो कमेंट में जरूर दें और इस वीडियो को शेयर जरूर कर दें। धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।